हे गाइस, BSc नर्सिंग का number one channel Study Medium आप सभी का स्वागत है। अगर आप BSc नर्सिंग का तैयारी कर रहे हो तो ये सीरीज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें ऑल subject को कराया जा रहा है। और अगर आपको सभी वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है। और अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हो तो हमारे ऐप के साथ जुड़ जाओ, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रखा है। वहाँ पे आपको Pdf और क्लासेस सभी मिल जाएंगे लाइव और रिकॉर्डेड के साथ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
पहला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन की संभव ऑक्सीकरण संख्या होती है। ऑप्शन ए केवल प्लस वन, ऑप्शन बी केवल minus one, option C zero and option D minus one plus one या जीरो। सो, हाइड्रोजन में ऑक्सीकरण संख्या माइनस वन भी होती है, ज़ीरो भी होती है या प्लस वन हो सकती है। तो ये तीनों ही हो सकती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है Z N plus H two S O four, Z N S O four plus H two, इस अभिक्रिया में जिंक का क्या हो रहा है? अपचयन हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है, अवक्षेपण हो रहा है या फिर इनमें से कोई नहीं। जिंक का यहाँ पे क्या हो रहा है? तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जिंक का ऑक्सीकरण हो रहा है। ठीक है, जिंक, जिंक सल्फेट बन रहा है, सल्फेट के साथ ये, जो है कंबाइन हो रहा है। यहाँ पे जिंक में क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का त्याग हो रहा है और यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि जिंक का ऑक्सीकरण हो रहा है। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सर्वाधिक सुगमता से अपचयित होने वाला हैलोजन कौन सा है? Option A chlorine, option B bromine, option C iodine and option D fluorine. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फ्लोरीन। फ्लोरीन जो होती है वो सर्वाधिक सुगमता से अपचयित होने वाला हैलोजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आयन संक्रमण धातु को उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था में ला सकता है? Option A F minus ion, option B C L minus ion, option C B R minus ion and option D I minus ion. So इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फ्लोरीन आयंस। ठीक है, फ्लोरीन आयन जो होते हैं ये संक्रमण धातु को उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था में ला सकता है। इसका जो है ना अभिक्रियाशीलता बहुत ज़्यादा होता है, ये किसी से भी रिएक्ट कर लेता है बहुत ही फास्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत रासायनिक श्रेणी के आधार पर निम्नलिखित क्रम जल के साथ रासायनिक सक्रियता का सही क्रम क्या होगा? तो देखो यहाँ पे क्रम में आपको बताना है। तो सबसे ज़्यादा जल के साथ जो रासायनिक क्रिया दर्शाएगा वो यहाँ पे संक्रमण धातु के हिसाब से पोटेशियम सबसे ज़्यादा होगा। ठीक है, उसके बाद पोटेशियम के बाद हो जाएगा मैग्नीशियम, और मैग्नीशियम के बाद होगा जिंक, और जिंक के बाद होगा कॉपर। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, पोटेशियम, मैग्नीशियम, जिंक और कॉपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवर्त सारणी में तत्वों को व्यवस्थित किया गया है उनके द्रव्यमान संख्या के बढ़ते हुए क्रम में, ऑप्शन बी परमाणु आयतन के बढ़ते हुए क्रम में, ऑप्शन सी अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में एंड ऑप्शन डी परमाणु क्रमांक के बढ़ते हुए क्रम में। सो, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा परमाणु क्रमांक के बढ़ते हुए क्रम में आवर्त सारणी के तत्वों को व्यवस्थित किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवर्त सारणी के दाएं भाग में उपस्थित तत्व हैं धातु, अधातु, संक्रमण तत्व या फिर आंतरिक संक्रमण तत्व। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अधातु। ठीक है, आवर्त सारणी में अगर दाएं भाग में देखोगे तो सभी अधातु प्रेजेंट होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वर्ग के तत्वों में आवर्तिता का जो मुख्य कारण होता है वो क्या होता है? परमाणुओं में इलेक्ट्रॉन की समान संख्या, ऑप्शन बी परमाणुओं की समान आयनन ऊर्जा, ऑप्शन सी परमाणुओं के संयोजन कोश का समरूप इलेक्ट्रॉनीय विन्यास एंड ऑप्शन डी समान परमाणुवीय त्रिज्या। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी परमाणुओं के संयोजन कोश का समरूप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो होता है वो किसी भी वर्ग के तत्वों की आवर्तिता को दर्शाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन बाह्य अपूर्ण कोश वाला तत्व कौन सा है? संक्रमण तत्व, प्रतिनिधि तत्व, आंतरिक संक्रमण तत्व या फिर ब्लॉक तत्व। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आंतरिक संक्रमण तत्व। ये तीन बाह्य अपूर्ण वाला तत्व आपको यहीं में दिखेगा आंतरिक संक्रमण तत्व में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवर्त सारणी की तीसरी पंक्ति में विद्युत ऋणात्मकता बढ़ती है, ऑप्शन बी विद्युत ऋणात्मकता घटती है, ऑप्शन सी आयनन ऊर्जा घटती है एंड ऑप्शन डी परमाणु का आकार बढ़ता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विद्युत ऋणात्मकता बढ़ती है। ठीक है, आवर्त सारणी की तीसरी पंक्ति में विद्युत ऋणात्मकता बढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तत्व के परमाणविक आयतन की सही व्याख्या करता है? सापेक्ष आणविक संहति द्वारा घनत्व का विभाजन, ऑप्शन बी तत्व के एक परमाणु आयनन, ऑप्शन सी सापेक्ष आणविक संहति तथा घनत्व का गुणनफल एंड ऑप्शन डी तत्व के परमाणुओं के एक मोल का आयनन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तत्व के परमाणुओं के एक मोल का आयनन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीजन किस प्रकार का तत्व है? पी ब्लॉक तत्व, एस ब्लॉक तत्व, डी ब्लॉक तत्व या फिर एफ ब्लॉक तत्व। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पी ब्लॉक तत्व। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा तत्व सबसे अधिक ऋण विद्युतीय है? सी एल, एफ, बी आर या फिर आई।
तो सबसे ज़्यादा ऋण विद्युतीय मतलब विद्युत ऋणात्मक है फ्लोरीन, ठीक है। फ्लोरीन जो होती है वो सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक होती है, तो answer is option B. Next question है, आवर्त सारणी के किसी आवर्त के बाईं ओर से दाईं तरफ चलने पर आयनन विभव का मान क्या होगा? बढ़ेगा, घटेगा, अपरिवर्तित रहेगा या फिर पहले घटता है फिर बढ़ता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है बढ़ेगा, ठीक है। किसी भी आवर्त सारणी में किसी आवर्त के बाएं से अगर दाएं तरफ जाएंगे तो आयनन विभव का मान बढ़ता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी उदासीन गैसीय परमाणु के बाह्यतम कक्षा में बाहर से एक इलेक्ट्रॉन से प्रविष्ट करने पर जितनी ऊर्जा मुक्त होती है उसे क्या कहते हैं? पॉजिट्रॉन बंधुता, ऑप्शन बी न्यूट्रॉन बंधुता, ऑप्शन सी प्रोटॉन बंधुता एंड ऑप्शन डी इलेक्ट्रॉन बंधुता। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इलेक्ट्रॉन बंधुता। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तत्व संक्रमण तत्व है? A S, S N, N I या फिर आर बी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C N I, nickel. Nickel जो होती है ये एक संक्रमण तत्व है और ये डी ब्लॉक तत्व है, ये डी ब्लॉक तत्व है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस हैलोजन तत्व का परमाणु आकार बड़ा होगा? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। किस हैलोजन तत्व का परमाणु का जो आकार होगा वो सबसे बड़ा होगा? तो आयोडीन का आकार सबसे बड़ा होगा, ठीक है, आयोडीन का आकार सबसे बड़ा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु क्रमांक 10, 18, 36, 54 और 84 वाले तत्व क्या कहलाते हैं? हल्के तत्व, संक्रमण तत्व, अक्रिय गैस या फिर मृदा तत्व। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अक्रिय गैस कहलाती है, ठीक है, क्योंकि हर एक का ऑर्बिट फुलफिल है, आप ये देख सकते हो हर एक का ऑर्बिट जो है वो फुलफिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, किसी आवर्त में परमाणु क्रमांक बढ़ाने के साथ परमाणु का आकार घटता है, विद्युत ऋणात्मकता प्रभाव जो है वो बढ़ेगा, परमाणु आकार बढ़ेगा या फिर रासायनिक क्रियाशीलता घटेगी। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है परमाणु का आकार घटता है। किसी भी आवर्त का जो परमाणु क्रमांक जैसे जैसे बढ़ेगा आकार भी बढ़ता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शून्य समूह के तत्वों की संख्या है 2, 4, 6, 8।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सिक्स, शून्य समूह के तत्वों की संख्या छः है। ओके।
वीडियो अगर पसंद है तो लाइक कीजिएगा, सभी के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा। और तैयारी को अच्छे से करना है तो हमारे ऐप के साथ जुड़ जाइए, वहाँ पे आपको पेड कोर्स मिल जाएंगे बहुत ही सस्ते में वो। और अगर Pdf डाउनलोड करना है तो वो भी आपको ऐप में ही मिलेगा, बहुत ही शानदार 8000 क्वेश्चंस का Pdf है, अगर वो भी पढ़ लेते हो तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और ये मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।